क्या होते है नेल एक्स्टेंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचि सिट आइड और वीडियो तिल दी एड ओके वेन रेसेंटली नेल इंट विडियो तो इन पर नहीं है और थोड़े से बढ़ती हैं और वो तूट जाते हैं लेकिन एक दिन हेंबद करके मैनेधे एक्सटेंशन चाहि मेरे हाथ हैं यहात कि यहातान मेरे गल्याध मेरे चाहिते हैं अपर यह इंसकत्रों पार पीकल पनेल एक बेदा ज्याद के इंसान चेया दाई अए Acrylic Nail Extensions, Fiber Nail Extensions and Powder Diff Nail Extensions शायद और भी आते होंगे लेकिन मुझे ये तीन पता है तो मैंने जो है वो Powder Diff Nail Extensions कराये थे जो कि मुझे honestly बहुत जादा पसंद नहीं है Initially I was very happy जब मैंने कराये थे because मैंने first time कराये थे and I was very happy to see मेरे लपे लपे नाखून, beautiful hands I was very happy but it's not my cup of tea मैंने करा तो लिया नेल एक्सेंशन बड़ ओनिसली दीरे थे मुझे पता चलने लग गया कि ये मेरे लिए नहीं है मुझे नहीं कराने जाहिए कि मैंने कराया है Powder Dip Nail Extensions जिसमें की ऊपर की एक टिप जो होती है वो एक glue से चिपकाते है और आपके पूरे नेल के ऊपर glue लगा के उसको powder में डिप किया जाता है जिससे की इसके नेल की लेयर बेल्ड हो जाती है और एक fake nail आपके नापुल के ऊपर तयार हो जाता है सबसे पहले हम बात करते हैं price की तो नेल extension का price vary करता है अलग-अलग जगे के हिसाब से तक का ये normally price bracket होता है extensions का मैंने दोनों हाथों में nail extensions करवाए थे और मैं recently travel कर रहे थी जब मैंने train में से अपना उपर से suitcase में होतार रहे थी तो मेरे दोन आपन उसमें अटक के तूट गए और इट वस सो बेंफुल बहुत ही ज़ादा दरद हुआ था मतलब मेरे आंसू आ गए थे उस ताइम पर सो क्यूंकि दो टूट गए थे तो मुझे बाकी भी निकलवाने पड़े इस साथ कि मैंने निकलवाए नहीं मैंने लेकिन थोड़े से छोटे कर वा लिए आपके नाखुन कितनी जल्दी बढ़ते हैं उस पर डिपेंट करता है अब अगर आप देखेंगे मेरे इस वीडियो में तो मैंने मुझे नेल एक्सटेंशन कराया हुए कुछ तीन हफ़ते हो गए हैं और उपर से यह नाखुन कभी नहीं हटता है जब तक कि वो निकलवा यहां से नाखुन जब आपका बढ़ता जाएगा तो यहां आपको एक ग्याप दिखती जाएगा तो देख रहा है वीडियो में विडियो में और यहां से आपके ग्याप बढ़ती जाएगी जो कि अभी बहुत जादा विसीबल नहीं है तीन हफटे हो गए है मुझे और अ भूम तर छोगन फाänge सздरे लिएयं उसके बाद आप और फिल यहां से आपका बड़ा हुआ है वापस देचाहर, वह बटार करेंगे पांपनी पटे का उचाहर हो आपको अलग चार्जस देने पड़ते हैं वो भी अलग अलग चालों पर डिपांग करते हैं इसका सिर्फ नाम रिफिलिंग है लेकिन आपको पूरा प्रोसेस दुबारा ही करना होता है सिर्फ यह टिप दुबारा नहीं लगेगी टिप जो लगी है वही लगी रहेगी बाकि प्रोसे लेके 2-2,000-3,000 तक लगते हैं फिलिंग के रिफिलिंग के पैसे तो एक बार का खड़्चा नहीं है अगर आपने लेल एक्टेंशन कराएं तो आपको जब तक वो नेल एक्टेंशन रखने हैं तब तक आपको हर महीने रिफिलिंग कराती रहने पड़ेगी नेक् वेरी पेंफुल आपको सबके साथ होता है कि नहीं बट मेरे पावडर डिप नेल्स कराएं थे मैंने अन इड़ेगी लेकिन मुझे बहुत पेंवा था जब मैंने अपने यह वाले नेल्स निकल भाय थे वोस बेरी पेंफुल उन्होंने कुछ सुलीशन में इसको डिप करक है लेकिन निकल भाने में दर्थ होता है और मुझे तो चार घंटे लगे थे इट टुप मी फूर आवर्स तो पूर दी एक्स्टेंशन ऑन बोथ मैं हैं इस पावडर डिप में साथा लगता होगा टाइम लेकिन चार घंटे मुझे लग रहे थे तो अगर आपको कोई सालो बोल रहा है कि एक से घंटे में हो जाएगा तो वो जूट बोल रहा है डोंट ट्रस्टेंशन लगवा के मैं शूरू में बहुत खुछ थी लेकिन बाद में मैं बहुत परिशान हो गई थी लाइक घर आने के बाद मैं मुझे चमच भी नहीं उठ रहा मुझे फोन नहीं प नहीं हो गई और सबसे बड़ी प्रॉब्लम में टाइप नहीं कर पा रही थी मैं अभी भी मेरी टाइपिंग स्पी बहुत कम हो गई बिकोज नेज के साथ टाइप करना इसी नहीं है I have no clue how the girls carry such long nails मुझ से carry नहीं हो पा रहे हैं and I will hopefully get them removed so yes now I have these nails एक हाथ के chopped off और एक हाथ के थोड़े बड़े हैं and again यह इस उंडली का नाखुन मेरा कल पर सुंग किसी में अटक के खिच गया था और इसमें बहुत ज्यादा दर्द है I can't use this finger किसी भी काम के लिए बहुत अभी तख भी बहुत दर्द है बिल्कुल इसे खिच गया था है नाखुन so if you ask me अगर आप मेरी तरह एक housewife हैं अगर आपको बहुत सारे काम करने होते हैं तो I would not suggest you to get the long nail extensions अगर आपका बहुत मन है मेरी तरह तो आप कराईए आपके nail extensions लेकिन go to some very reputed parlor जहां पर experienced technicians हो और ज्यादा लंबे मत कराईएगा please because यह लेंथ मेरी अभी है मुझे यह भी लंबी लग रही है इससे भी आप और थोड़ी सी छोटी करा सकते हैं मतलब इतनी इतनी लेंथ मतलब आप लंबे नेर्स मत कराईगा प्रीस बहुत जादा प्रॉब्लम होती है और आप सेल्वार भेंती है तो तो बिल्कुली लंबे नेर्स मत कराईगा because नाड़ा ही भी खुलता यार बड़ी प्रॉब्लम होती है आप जोड़ी तो यह नेल एक्सेंशन करना इस नौट इस नौट पेशिंट आपको बहुत पेशिंट होना पड़ेगा बहुत सबर रखना पड़ेगा कि जब तक आपको इनकी आदत हो जाए उसके पाद आप इनको क्याव पाओगे जो कि मुझे अभी तक भी नहीं हुप पर्मनेंट नेल पेंट भी लगाया होया है जो कि मुझे 300 रुपीस का पड़ा था एंदिस इस सम्धिंग वेरी गुट फॉर अ क्लम्जी परसिं लाइक मेरी नेल पेंट कभी अच्छे से नहीं लग पाती है मैं जब भी नेल पेंट लगा कि बहार जाती हूं तो बहार नि आपन देयो क्टो फिक के लिए तो अहला एं लेल पेंट के बारिक सार क्यूं ए के साथ, and yeah, see you tomorrow in my next video. Bye-bye, bye-bye. आप पे आप पैशन और होम प्रोड़क्स वाट्साप पर बेच कर कमा सकते हैं. आप खोलते ही आपको हाई कॉलिटी प्रोड़क्त कैटलोग दिखेंगे, जो कि हम इंडिया पे बेस्ट सप्लायर से लाते हैं. आपको जो भी कैटलोग पसंद आता है, आप उसे अपने फ्रेंज और फैंबली के साथ वाट्साप पे शेयर करें. कैटलोग शेयर करने के बाद आपके कस्टमर्स आपसे प्रोड़क्त का प्राइस पूछेंगे. अब आगे क्या करना चाहिए, अप्शिन चूज करें और फिर डिलिवरी अड्रेस आड करें. अग अपना प्रोफिट मार्जिन आड करें, एले अपनी टोटल कॉस्ट का हिसाब लगाएं. टोटल कॉस्ट पता करने के लिए अप पर दिये गए प्रोड़क्त प्राइस और शिपिंग चार्जिस को आड करें. टोटल कॉस्ट पर अपना प्रोफिट मार्जिन आड करें, आप जितना चाहे उतना मार्जिन आड कर सकते हैं. तो इंदिजार के इस बात का है, अभी र आप और बन जाए एक बिजनेस वुमन खर बैठे.